हेलो एवरीवन, मैं इस वीडियो में आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। इस वीडियो में हम OBS Studio का फुल बेसिक सेटअप के बारे में समझेंगे। जब हम PowerPoint प्रेजेंटेशन मींस PPT के डिफरेंट स्लाइड्स के माध्यम से या पीडीएफ के डिफरेंट पेजेस के माध्यम से जब पीसी या लैपटॉप के द्वारा पढ़ाते हैं तो यह ज़रूरी होता है कि पीसी या लैपटॉप के स्क्रीन को रिकॉर्ड किया जाए। स्क्रीन को रिकॉर्ड करने के साथ साथ ऑडियो और वीडियो को भी रिकॉर्ड करना होता है। तो इस तरह से स्क्रीन, ऑडियो, वीडियो को रिकॉर्ड करने के लिए हैं तो बहुत सारे फ्री में मिलने वाले सॉफ्टवेयर्स, लेकिन उन सब में जो सबसे अच्छा सॉफ्टवेयर है वह है OBS Studio. OBS Studio सबसे अच्छा सॉफ्टवेयर क्यों माना जाता है? क्योंकि इस यह फ्री में मिलता है, इसमें किसी प्रकार का कोई वाटर मार्क नहीं है, इसमें टाइम का कोई लिमिट नहीं है और इसमें बहुत सारे सेटिंग्स मिल जाते हैं। अगर उन सेटिंग्स को सीख लेते हैं, अगर उन सेटिंग्स को OBS Studio में हम लोग सेट कर लेते हैं तो बहुत ही अच्छा क्वालिटी का एक वीडियो हम बना सकते हैं। इसके साथ साथ आप मेरे पीछे जो ग्रीन कलर का जो बैकग्राउंड देख रहे हैं, जो ग्रीन सीट देख रहे हैं, इसकी हेल्प से हम क्रोमा की का यूज कर बैकग्राउंड को रिमूव कर सकते हैं और बिल्कुल हमारे पीछे एक ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड जो है वह आपको दिखेगा जब हम OBS Studio में क्रोमा की जब हम सेट करेंगे तब। मतलब यह कि जब हम पढ़ाएंगे तो हमारे पीछे कुछ भी नहीं दिखेगा, स्क्रीन पर सिर्फ मेरा फेस दिखेगा और पीछे जो पेज खुला हुआ होगा, PowerPoint का कोई एक स्लाइड खुला हुआ होगा या पीडीएफ का कोई पेज खुला हुआ होगा, तो वह स्लाइड या वह पेज ही दिखेगा। तो OBS Studio में कौन-कौन सा सेटिंग होता है, इसके लिए चलते हैं हम अपने लैपटॉप के स्क्रीन पर। तो मैं अब अपने लैपटॉप के स्क्रीन पर आ चुका हूँ। लैपटॉप के स्क्रीन पर आने के बाद सबसे पहले आपको गूगल क्रोम में सर्च करना है OBS। सिंपली आप OBS लिख दें और OBS लिखने के बाद आप इसे सर्च करें। जो पहला रिजल्ट आएगा OBS open broadcaster software obsproject.com वाला, इसे आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद जो इंटरफेस खुलेगा उसमें विंडोज पर क्लिक करना है। जैसे ही आप विंडोज़ पर क्लिक करेंगे कि आपका OBS Studio download होना शुरू हो जाएगा। मेरे लैपटॉप में ऑलरेडी OBS Studio downloaded है, इसलिए मैं इसे कैंसिल कर देता हूँ। आप जब OBS Studio को डाउनलोड कर लेंगे तो आप इसे इंस्टॉल कर लें और इंस्टॉल करने के बाद सिंपली आप OBS Studio को ओपन करें। जैसे ही पहली बार आप OBS Studio को ओपन करेंगे तो आपको यह जो इंटरफेस है ऐसा कुछ दिखेगा। यह OBS का वह स्क्रीन है जो ब्लैक कलर में अभी आपको दिख रहा है। इसी स्क्रीन पर OBS अगर आप विंडो कैप्चर करते हैं तो इतने पोर्शन को ही, इतने पोर्शन में ही दिखेगा।
दूसरी चीज़ है कि नीचे में OBS Studio में टोटल फाइव सेक्शंस है, जो फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ और ये फिफ्थ। तो जो फर्स्ट सेक्शन है जिसमें ऑलरेडी एक सीन बना हुआ रहता है, आपको एक सीन बनाना पड़ता है। अगर आप चाहें तो दूसरा सीन भी ले सकते हैं। यहाँ पर प्लस का आइकन पर क्लिक करें और ओके कर दे तो आपका सीन टू क्रिएट हो जाएगा। जब आप पहली जब आप कोई एक वीडियो OBS के द्वारा रिकॉर्ड करेंगे तो या तो सीन वन के द्वारा, नहीं तो सीन टू के द्वारा, तो किसी एक ही सीन पर आपको काम करना है। फिलहाल मैं सीन टू को रिमूव कर दे रहा हूँ। इसके लिए आपको सीन टू पर राइट क्लिक करना होगा माउस का, और यहाँ पर रिमूव करने के बाद यस कर देना है। तो सीन्स जो पहला सेक्शन है इसमें आप कुछ भी नहीं करना, जो भी करना है अब हमें सोर्स वाले सेक्शन में करना है। इसमें प्लस के आइकन पर क्लिक करना है। अगर आप चाहें तो कोई कलर सोर्स ले सकते हैं। ये जो ब्लैक कलर का दिख रहा है, अगर आप चाहें तो कलर चेंज कर सकते हैं। ओके कर दीजिए और अब यहाँ से इस कलर को सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे मैं यहाँ पर इस कलर को सेलेक्ट कर रहा हूँ, इसे ओके कर दीजिए और यहाँ भी इसे ओके कर दीजिए। फिर से सोर्स वाले सेक्शन में जाना है, प्लस के आइकन पर क्लिक करना है और अब हमें विंडो कैप्चर करना है। इसके लिए ज़रूरी है कि आपको PowerPoint या जो पीडीएफ पढ़ाना चाहते हैं उसे आपको ओपन करना होगा। हालांकि पीडीएफ से जब आप OBS Studio पीडीएफ से जब पढ़ाएंगे और उसे OBS Studio के द्वारा रिकॉर्ड करेंगे तो इसके लिए आपको वन नोट की आवश्यकता होगा। और पीडीएफ से जब हम पढ़ाएंगे तो OBS Studio के द्वारा कैसे रिकॉर्ड करेंगे इसे मैं किसी दूसरे वीडियो में बताऊंगा। इस वीडियो में मैं PowerPoint के डिफरेंट स्लाइड्स के माध्यम से जब पढ़ाऊंगा तो उसे कैसे रिकॉर्ड करेंगे उसके बारे में समझाऊंगा। तो सबसे पहले आपको PowerPoint आपको बैकग्राउंड में खोल लेना है, ओपन कर लेना है। जैसे कि मेरा ये PowerPoint खुला हुआ है, इसमें टोटल थ्री स्लाइड्स मैंने बना रखा है। अब आपको ओपन OBS Studio में फिर से आना है। आने के बाद आपको सोर्स वाले सेक्शन में प्लस के आइकन पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको आपके पास दो ऑप्शंस होते हैं। अगर आप चाहें तो पूरे स्क्रीन को रिकॉर्ड कर सकते हैं, उसके लिए आपको करना होगा डिस्प्ले कैप्चर। लेकिन अगर PowerPoint से अगर पढ़ाते हैं तो आप चाहते हैं सिर्फ हम स्लाइड को रिकॉर्ड करें, उसके लिए होता है विंडो कैप्चर। विंडो कैप्चर पर क्लिक करें, इसे ओके कर दे। अगर आप चाहें तो रीनेम भी कर सकते हैं, कोई दूसरा नाम भी दे सकते हैं। ओके करें। ओके करने के बाद आपको ये जो विंडोज है इसमें आपको सेलेक्ट करना होगा PowerPoint. जैसे सेलेक्ट करेंगे ओके करेंगे, इसे ओके कर देना है। तो जब आप PowerPoint में पढ़ाएंगे तो ऐसा कुछ आपका पूरा दिखेगा। जब OBS रिकॉर्ड करेगा वीडियो तो ऐसा पूरा दिखेगा। और हम चाहते हैं कि ये ऊपर वाला पोर्शन ना दिखे, ये भी ना दिखे, और ये जो छोटे छोटे स्लाइड्स दिख रहे हैं ये भी ना दिखे, और इधर का ये भी ना दिखे। इसके लिए हमें क्या करना होगा, आप, आप देख लीजिए कि ये जो आपका कॉर्नर है यहाँ पर आपको माउस का लेफ़्ट बटन प्रेस करके रखना है और इसे आपको ड्रैग एंड ड्रॉप करना है, बढ़ा देना है, आगे की तरफ बढ़ा देना है। आप इतना बढ़ा दीजिए। आप चाहते हैं कि पूरे पेज को हम बीच में लावें, एडजस्ट करें, तो इसके लिए लेफ़्ट बटन को प्रेस करके रखना है और पूरे को ओवरऑल इस तरह से आप खिसका लें। देखिए अभी भी पूरा एडजस्ट नहीं हुआ, तो फिर से मुझे ड्रैग एंड ड्रॉप करना होगा। अब भी नहीं हुआ है तो अब हमें क्या करना होगा, फिर थोड़ा सा हमें एडजस्ट करना होगा। तो अब ये मेरा एडजस्ट हो चुका है। तो अब हमें क्या करना है, ऊपर का ये भी नहीं दिखाना है, इसलिए ऊपर की तरफ हमें ड्रैग करना होगा। अब ड्रैग करने के बाद अब इसे क्या कर देना है, इसे लॉक कर देना है। ये लॉक, ये आई है, आई का मतलब क्या है, अभी ये दिख रहा है, अगर आप इसे ऑफ करेंगे तो बस विंडो कैप्चर हाइड हो जाएगा। फिर से आई पर क्लिक करेंगे तो फिर से दिखेगा। तो इसे आप लॉक कर दें। लॉक करने से क्या होगा, वह इधर उधर खिसकेगा नहीं। फिर से सोर्स वाले सेक्शन पर आना है और प्लस के आइकन पर क्लिक करना है और आपको ऑडियो इनपुट कैप्चर लेना है। इसे आप ओके कर दें। ओके करने के बाद आप इसे जो आपका माइक है उस माइक को आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मेरा ये माइक है तो मैं इसे सेलेक्ट कर लिया और इसे ओके कर दिया। ऑडियो इनपुट कैप्चर में आपको कुछ सेटिंग्स करना होगा। जैसे यहाँ पर आपको राइट क्लिक करना है, ऑडियो इनपुट कैप्चर पर आने के बाद फिल्टर्स पर क्लिक करना है और ये प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको ले लेना है नॉइस कंप्रेशन, इसे ओके करना है। उसी तरह से फिर से आपको जाना है और जो आपका कंप्रेसर है इसे ले लेना है, इसे आपको ओके कर देना है। फिर से प्लस वाले आइकन पर आना है और यहाँ पर नॉइज गेट है, इसे आपको ओके कर लेना है, सेलेक्ट कर लेना है। अब इन तीनों में जो बेसिक सेटिंग्स हैं इन्हें आपको छोड़ देना है, डिफ़ॉल्ट ही छोड़ देना है। अगर ऑडियो में इन सेटिंग्स को अगर आप कर लेते हैं तो बैकग्राउंड में जो आपका जो साउंड आता है वह साउंड रिमूव हो जाएगा। अब इसे भी आप लॉक कर दें। फिर से सोर्स वाले आइकन पर आना है, सेक्शन में आना है, प्लस के आइकन पर क्लिक करना है और इस बार हमको आप करना है वीडियो कैप्चर करना है। जब हम पढ़ाते हैं तो मेरा ये पेज दिखे, इसके साथ साथ हम चाहते हैं मेरा एक छोटा सा वीडियो भी दिखे। इसके लिए आपको जाना होगा वीडियो कैप्चर डिवाइस पर, ओके कर देना है, इसे भी ओके कर देना है। अब आपको सेलेक्ट करना होगा।
कि जैसे मेरा एक वीडियो पहले से ही किसी दूसरे स्क्रीन रिकॉर्डर के द्वारा मेरा दिख रहा है, ये मेरा पीसी के लैपटॉप के द्वारा जो वे लैपटॉप का जो वेब कैम है वो रिकॉर्ड कर रहा है, तो मैं मोबाइल से भी सेट करके रखा हूँ और मेरा जो मोबाइल का जो है ड्रॉयड कैम के द्वारा उसे मैं अब सेलेक्ट करता हूँ। अब इसे ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपका, आपको माउस का लेफ़्ट बटन प्रेस करके रखना है और इसे आपको ड्रैग करना है। ड्रैग करने के बाद आप किसी, किसी एक कॉर्नर में लगा लें, जनरली लोग नीचे लगाते हैं। लगाने के बाद अब हम चाहते हैं कि मेरे पीछे में ये जो ग्रीन कलर का बैकग्राउंड है यह बैकग्राउंड हट जाए, रिमूव हो जाए। उसके लिए क्या करना होगा, वीडियो कैप्चर डिवाइस पर आना है, माउस का राइट क्लिक, राइट बटन को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको फिल्टर्स पर आना है। फिल्टर्स पर आने के बाद प्लस के आइकन पर क्लिक करना है और यहाँ पर देख रहे हैं क्रोमा की, इसे ओके कर देना है। जैसे ओके करेंगे देखिए ग्रीन कलर का जो बैकग्राउंड है वह हट चुका है। तो ये थोड़ा सा शेडो दिख रहा है, चूँकि रात का समय है इसलिए ये शेडो दिख रहा है। तो आप चाहे तो यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। ये जो डिफरेंट बार्स हैं इन बार्स को आप आगे पीछे करके देख लें। जैसे कुछ हद तक क्या है, ये शेडो हट गया है, आप इसे भी आगे पीछे कर सकते हैं। तो चलिए आप जैसा होगा इन सेटिंग्स को आप कर लीजिएगा। इसमें कुछ खास नहीं है इस सेटिंग में, आप इसे ओके कर दें। ये धुंधला दिख रहा है मेरा पिक्चर। फिर से राइट क्लिक करना है, फिल्टर्स पर जाना है और क्रोमा की ऑलरेडी सिलेक्टेड है तो हमें क्या करना है आप देखना है। तो चलिए बहुत हद तक मेरा ठीक हो चुका है। अब आप चाहते हैं कि ओवरऑल आप इस पूरे वीडियो को बड़ा या छोटा करना, तो सिंपली क्या करना है, माउस का लेफ्ट बटन को प्रेस करके रखना है और आप इसे देखिए ये बड़ा हो रहा है, ये छोटा हो रहा है। लेकिन अब हम चाहते हैं कि हम सिर्फ किसी एक तरफ से इसे हमको रिसाइज करना है। इसके लिए क्या करना है, आपको माउस का लेफ्ट बटन को प्रेस करना है, ऑल्ट बटन को प्रेस करना है कीबोर्ड से और तब इसे ड्रैग करना है। उसी तरह से इधर भी पहले आपको लेफ्ट बटन को प्रेस करना है, उसके बाद ऑल्ट, दोनों को एक साथ प्रेस कर लेना है पहले और उसके बाद ड्रैग करना है। तो देखिए इस तरह से मुझे ड्रैग करना है, इधर से भी तो ड्रैग हो चुका है। तो मुझे अब इस तरह से यहाँ पर लगा देना है। अब इसे भी हमें लॉक कर देना है। लॉक करने के बाद अगर आप चाहते हैं किसी टेक्स्ट को ऐड करना तो आप ये टेक्स्ट यहाँ से लिख लेंगे, आप उसे ऐड कर लेंगे और उसके बाद स्क्रॉल भी आप कर पाएंगे। क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा इसलिए आ, मैं इस आ, टेक्स्ट को कैसे स्क्रॉलिंग किया जाता है उसे मैं अगले वीडियो में समझाऊंगा। दूसरी चीज़ कि आप किसी इमेज को भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं, सब्सक्राइब बटन या अपने चैनल का लोगो वगैरह लगा सकते हैं। जैसे अगर मैं यहाँ पर किसी इमेज को सेलेक्ट करता हूँ, यहाँ पर ओके करूँगा, यहाँ पर आप ब्राउज कर लें। ब्राउज करने के बाद आपका जो भी है, जैसे मैं डाउनलोड में सब्सक्राइब का एक बटन है तो मैं इसे ओके कर देता हूँ। और देखिए ये सब्सक्राइब का जो बटन बटन है इसे मैं रिसाइज कर लेता हूँ। रिसाइज करने के बाद ये जो ग्रीन कलर का बैकग्राउंड है इसे रिमूव करना है। इसके लिए क्या करना है, इमेज पर आना है, राइट क्लिक करना है, फिल्टर्स पर क्लिक करना है और यहाँ पे फिर से क्रोमा की सेट कर देना है। और इस तरह से ये आपका जो ग्रीन बैकग्राउंड है वो रिमूव हो चुका है। अब आप देख सकते हैं कि आपका ये जो सब्सक्राइब बटन है बिल्कुल सेट हो चुका है। तो अब इसे आप छोड़ दें और इसे भी आप लॉक कर दें। दूसरी चीज़ कि चूँकि पहले से ही मेरा जो ऑडियो है, माइक है, वो ऑलरेडी इंगेज्ड है यहाँ पर इस वीडियो में, इसलिए यहाँ पर इसमें कुछ यहाँ पर फ्लक्चुएशन नहीं हो रहा है। बल्कि आप जब आप रिकॉर्ड करेंगे OBS से तो आपका अगर पीसी या लैपटॉप का ऑडियो रहेगा तो यहाँ पर ये बार जो है फ्लक्चुएट करेगा, या माइक लगा हुआ है तो माइक फ्लक्चुएट करेगा। ठीक है, इसके इसे मैं छोड़ देता हूँ। उसके बाद आपको आना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आने के बाद सबसे पहले आपको देख लेना है आउटपुट में जो वीडियो आपका रिकॉर्ड होगा वो कहाँ जाएगा। तो आप जैसे मेरा ये वीडियो में जा रहा है तो आप इसे ब्राउज करके बदल सकते हैं, डाउनलोड या कुछ भी कर सकते हैं। दूसरी चीज़, रिकॉर्डिंग फॉर्मेट आप फॉर्मेट एम पी फोर कर दें। उसके बाद आपको हॉट कीज में आना है। हॉट कीज क्या होता है? हॉट कीज का मतलब शॉर्ट कीज। तो जो जब रिकॉर्ड करेंगे हम अपना OBS Studio के द्वारा जब वीडियो को रिकॉर्ड करेंगे तो कुछ शॉर्ट कीज है, उन शॉर्ट कीज की सहायता से हम कुछ काम कर सकते हैं। जैसे मैं पहले से ही बना करके रखा हूँ ये हॉट कीज, जैसे स्टार्ट रिकॉर्डिंग के लिए मैं वन बना के रखा हूँ, अगर आप चाहें तो इसे बदल भी सकते हैं। स्टॉप रिकॉर्डिंग के लिए टू रखा हूँ, pause recording three, unpause recording four. और उसी तरह से यहाँ पर जो सीन वन है मेरा, तो सीन वन में जब मुझे वीडियो को हाइड करना होगा, कभी-कभी होता है कि जो जिस पेज पर हम पढ़ा रहे हैं तो मेरे पिक्चर के पीछे मेरे जो मेरा जो फेस है उसके पीछे कुछ लिखा हुआ है, तो हम चाहते हैं कि कुछ समय के लिए वीडियो कैप्चर वीडियो को हाइड कर दे। इसके लिए मैं शॉर्ट की बना लेता हूँ। तो शॉर्ट की मैं बना लेता हूँ फाइव। तो जब आप जो आपका कीबोर्ड है तो कीबोर्ड में सबसे ऊपर की तरफ जो होता है जिसमें फाइव के साथ परसेंटेज का साइन है, वो वाला फाइव यहाँ पर काम करेगा। अब आप इसे डिलीट करना चाहते हैं तो जैसे ही बैक स्पेस करेंगे तो बैक स्पेस लिखा जाएगा। इसे रिमूव करने के लिए आपको यहाँ से रिमूव करना होगा और उसके बाद आप फाइव ये वाला लिखे परसेंटेज वाला। अगर आप चाहते हैं वीडियो को फिर से दिखाना, इसके लिए सिक्स में यहाँ पर बना लेता हूँ हॉट की। दूसरी चीज़ कि ये आपका जो फोर सेटिंग्स है ये हमेशा आपका हो जाएगा, एक बार करेंगे तो आपका हो जाएगा, लेकिन जब जब आप वीडियो रिकॉर्ड करेंगे तो शो वीडियो कैप्चर डिवाइस और हाइड वीडियो कैप्चर डिवाइस के लिए आपको ये हॉट कीज बार बार बनाना पड़ेगा। इसे अप्लाई कर दे और इसे ओके कर दे। अब आपका OBS में जो बेसिक सेटिंग्स है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है वो वे सारे सेटिंग्स आपका कंप्लीट हो चुका है। अब आप चाहते हैं, जैसे मेरा माउस का कर्सर यहाँ है तो मैंने जो हॉट की बनाया है उस हॉट कीज की सहायता से मैं वीडियो को रिकॉर्ड करूँगा। जैसे स्टार्ट रिकॉर्डिंग के लिए मेरा हॉट की था वन, तो मैं वन को प्रेस कर रहा हूँ, प्रेस कर दिया। तो जैसे ही प्रेस किया तो ये मेरा वीडियो रिकॉर्ड होना शुरू हो गया है। अब आपको PowerPoint पर आना है, पढ़ाना आपको PowerPoint पर है। OBS को आप देख सकते ज़रूर है, लेकिन जो भी काम करना है आपको PowerPoint पर करना है। और PowerPoint पर जैसे जैसे आप पढ़ाएंगे वैसे वैसे आपका ये वीडियो है OBS के द्वारा रिकॉर्ड होता जाएगा। जो भी पढ़ाना है आप इस तरह से पढ़ाइए। दूसरी चीज़ कि अगर आप PowerPoint प्रेजेंटेशन में आप ड्रॉ टूल बार में आपको ड्रॉ का जो ऑप्शन है उसे ऐड कर सकते हैं, और जब आप उसे ऐड कर लेंगे तो उसमें डिफरेंट साइज के पेन्स मिल जाएंगे, इरेजर मिल जाएगा, फॉन्ट का साइज आपको अलग-अलग साइज मिल जाएगा, तो वो सब आप हाइलाइटर मिल जाएगा, वो सब आप कर सकते हैं। आप इस पेज को पढ़ा लिए तो आपको इस पेज पर आना है, जो भी पढ़ाना है पढ़ा ले, इस पेज को पढ़ाना है, जो भी पढ़ाना है पढ़ा ले। आपको ये नहीं दिखेगा, सिर्फ आपका ये पेज, आपका OBS जो है सिर्फ यह पेज आपका रिकॉर्ड कर रहा है। तो रिकॉर्ड कर लेने के बाद अब रिकॉर्ड कर लेने के बाद अब क्या करना है, अब हमें इसे रिकॉर्डिंग को स्टॉप करना है। तो मैंने स्टॉप रिकॉर्डिंग के लिए कौन सा हॉट की बनाया है, टू, तो मैं टू को प्रेस कर रहा हूँ, तो मेरा ये रिकॉर्डिंग अब स्टॉप हो चुका है। अब मुझे देखना है कि यह मेरा जो रिकॉर्डिंग है क्या वह सही से हुआ है या नहीं है हुआ है, या मेरा रिकॉर्डिंग किस तरह का हुआ है। इसके लिए मुझे जाना होगा पीसी में जाना होगा। पीसी में जाने के बाद OBS से मेरा जो OBS के द्वारा जो वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है वह जा रहा है मेरा वीडियो में, इसे मैं डबल क्लिक करूँगा तो अब ये मेरा ये वीडियो चालू हो गया है, रिकॉर्ड होना शुरू हो गया है।
प्रेस कर दिया। तो जैसे ही प्रेस किया।
अब आपको PowerPoint पर आना है, पढ़ाना आपको PowerPoint पर है। OBS को आप देख सकते जरूर है, लेकिन जो भी आप PowerPoint प्रेजेंट कर लेंगे तो उस अलग अलग साइज मिल जाए। पेज को पढ़ा लिए तो आपको पढ़ाना है, जो भी पढ़ाना है पढ़ा ले। पेज आपका OBS जो है सिर्फ यह पेज आपका रिकॉर्ड कर रहा है।
तो रिकॉर्ड कर लेने के बाद अब रिकॉर्ड कर लेने के बाद अब क्या करना है, अब हमें इसे रिकॉर्डिंग को स्टॉप करना है। तो मैंने स्टॉप रिकॉर्डिंग के लिए कौन सा हॉट की बनाई, मैं टू प्रेस कर। तो इस तरह से हमने OBS Studio के द्वारा किस तरह से आ, स्क्रीन को रिकॉर्ड करेंगे, ppt के डिफरेंट स्लाइड्स को हम लोगों ने इस वीडियो में सीखा। पीडीएफ के द्वारा पीडीएफ के डिफरेंट पेजेस को कैसे रिकॉर्ड करेंगे, तो इसके लिए वन नोट का हमें यूज करना होगा और पीडीएफ के डिफरेंट पेजेस को कैसे रिकॉर्ड करें इसे हम अगले वीडियो में सीखेंगे। OBS Studio से संबंधित अगर आपके पास किसी भी तरह का कोई प्रॉब्लम है तो मेरे इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाकर आप कमेंट में लिखें, मैं कोशिश करूंगा कि आपका OBS Studio से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है उसे मैं जल्द से जल्द आपके कमेंट का जवाब दे सकूं। इस वीडियो में यहीं तक। Thanks for watching.